ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो मकर यानी कि Capricorn के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये वीडियो है आने वाले सप्ताह यानी कि 20 से 26 मई 2024 के साप्ताहिक राशिफल के बारे में। मेरा साप्ताहिक राशिफल चंद्रमा की गति पर आधारित होता है। चंद्रमा एक ऐसे ग्रह हैं जो बहुत तेज़ भागते हैं, सवा दो से ढाई दिन में अपनी राशि बदल लेते हैं। तो बहुत स्वाभाविक है कि पूरा हफ्ता जो सात दिन का होता है उसमें वो अलग अलग भावों में रहेंगे, राशियों में रहेंगे, ग्रहों के साथ युति योग दृष्टि संबंध बनाएंगे। तो इन सब चीज़ों का क्या प्रभाव आपके जीवन पर पड़ सकता है, इसकी विवेचना करेंगे। चंद्रमा मन के कारक होते हैं और जिस भाव में जाते हैं उसको बहुत एक्टिवेट कर देते हैं, इसलिए डे टू डे एक्टिविटी पर चंद्रमा का बहुत प्रभाव रहता है। इसलिए साप्ताहिक राशिफल की महत्वता और बढ़ जाती है। यदि आपकी लग्न राशि या चंद्र राशि मकर है, पुनः बताऊंगा, यदि आपकी लग्न राशि या चंद्र राशि मकर है, दोनों ही गाइडेंस के लिए राशिफल देख सकते हैं। अलग अलग राशिफल नहीं बन सकता कि आप बोले मेरी लग्न राशि मकर है तो अलग राशिफल बनाइए, चंद्र राशि मकर है तो अलग राशिफल बनाइए, वो टेक्निकली पॉसिबल नहीं है। ये आपके ऊपर है, आपको कहाँ से ज़्यादा सटीकता ज़्यादा मिलती है। आ, अगर आपको लग्न राशि से ज़्यादा सटीकता मिलती है वहाँ से देखिए, चंद्र राशि से मिलती है वहाँ से देखिए। मेरा व्यक्तिगत तौर से मानना है कि लग्न राशि हमेशा सटीकता से ज़्यादा पास रहेगी आपके लिए, ज़्यादा रिलेटेबल रहेगी। शुरुआत करते हैं। चंद्रमा 20 तारीख को राशि अपनी परिवर्तन करेंगे और आपके दसवें भाव में आकर विराजमान हो जाएंगे शाम के चार बजे तुला राशि में, और 23 तारीख सुबह के तीन बजे तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का दसवें भाव में आना अच्छा ही होता है। केंद्र के स्वामी है, यहाँ पर आ गए तो ये राजयोग बना, तो कार्य क्षेत्र में आगे बढ़ेंगे, रिकग्निशन का टाइम है, आ, कुछ अच्छा करने का समय है, मान सम्मान प्राप्त हो सकता है, प्रमोशन आदि अगर रुक रही थी ये वो समय है, अगर थोड़ा सा प्रयास करेंगे तो चीज़ें आगे बढ़ सकती हैं। यहाँ पर गुरु से छठे में है तो शकट योग बन गया, और ये शकट योग थोड़ा सा चीज़ों को डिले करता है, तो एक नेचुरल डिले आपके कार्यों में रहेगा इस शुरुआती कालखंड में। उसके बाद चीज़ें अवश्य बेटर होंगी, लेकिन एक नेचुरल जैसा मैंने कहा ना, डिले प्रोसेस आपको देखने को मिलेगा। बुध की दृष्टि है और बुध की दृष्टि चंद्रमा पर, जो खुद केमद्रुम योग वाले हैं, यानी कि कोई भी ग्रह आसपास चंद्रमा के नहीं है, राहु और केतु को उसमें कभी भी कंसीडर नहीं करते, तो केमद्रुम योग बनता है। और बुध आपके छठे घर के स्वामी हैं, जो बताता है कि कार्यक्षेत्र में प्रेशर बढ़ेगा और फ्रस्ट्रेशन भी बढ़ेगा, लेकिन कुछ अच्छे कार्य आपके थ्रू हो सकते हैं। भाग्य स्थान के स्वामी है, धर्म भाव के स्वामी है, धार्मिक चेष्टा भी बढ़ेगी, धार्मिक जगहों पर जाने का अवसर प्राप्त हो सकता है और भाग्य का साथ भी प्राप्त होगा। लेकिन कंफ्यूज बहुत करते हैं, तो कार्य क्षेत्र में कंफ्यूजन बन सकती है। लिखा पढ़ी का कार्य है, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस वाला कार्य है, या कोई ऐसा कार्य है जिसमें बहुत डिटेल में जाकर कुछ करना पड़ता है, तो बहुत केयरफुल रहिएगा, क्योंकि गलतियां होने की संभावना आपकी बढ़ जाती है। आ, क्योंकि चंद्रमा बुध को देख रहे हैं, घर में थोड़ी सी मिसकम्युनिकेशन हो सकती है।
आ, मंगल की दृष्टि भी है और मंगल आपके लाभेश हैं, चौथे घर के स्वामी हैं। अगर प्रॉपर्टी आदि खरीदना चाह रहे थे तो उसके लिए बहुत अच्छा समय है। लाभ स्थान के स्वामी हैं तो ये बता रहा है कि कहीं ना कहीं से अचानक से लाभ की प्राप्ति आपको हो सकती है। नवमांश कुंडली बता रही है नई संभावनाएं खुलेंगी हफ्ते के शुरुआती भाग में। दशमांश कुंडली के अनुसार कार्यक्षेत्र में थोड़े रिसेप्टिव रहिएगा, देखिएगा कि आसपास क्या हो रहा है, फिर रिएक्ट कीजिएगा। बिजनेस ठीक है लेकिन मन नहीं लगेगा ज़्यादा बिजनेस में। लव लाइफ चिंताएं बहुत रहेंगी, चल रही है ऑलरेडी और वो तंग करेंगी। वैवाहिक जीवन में चीज़ें बहुत डिले हो रही हैं, कोई बातें बहुत डिले हो रही है आप दोनों के बीच में, और ये सब मिलकर थोड़ा सा प्रभाव नेगेटिव डालेगी। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है सब ठीक दिख रहा है। एक ही चीज़ कहूँगा कि थोड़ा सा एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ पर भी ध्यान दीजिए। सर्वाष्टक के अनुसार आपका तीसरा भाव अत्यंत बली है, अचानक से यात्रा के योग भी आपके बन सकते हैं। तेईस तारीख सुबह के तीन बजे चंद्रमा राशि बदलेंगे और आपके ग्यारहवें भाव में आकर बैठ जाएंगे, यानी कि वृश्चिक राशि में नीच के हो जाएंगे और पच्चीस तारीख सुबह के ग्यारह बजे तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का ग्यारहवें भाव में आना बहुत अच्छा होता है। आपके सप्तमेश है, यहाँ पर आ गए, यानी कि इच्छाओं की पूर्ति भी होगी, काम त्रिकोण के स्वामी हैं, बिजनेस में भी आगे बढ़ पाएंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपका कोई अटका हुआ कार्य पूर्ण हो सकता है। नीच का चंद्रमा पैसा बहुत देता है, लेकिन केमद्रुम योग बना रहेगा अभी लंबे अरसे तक। और यहाँ पर बहुत सारे ग्रहों का प्रभाव है, शनि की दृष्टि है, सूर्य की दृष्टि है, गुरु की दृष्टि है, शुक्र की दृष्टि है। तो जब चंद्रमा पर इतने सारे ग्रहों का प्रभाव है और चंद्रमा इच्छाओं के स्थान में, यानी कि इच्छाएं गलत डायरेक्शन में भी आपको लेकर जा सकती है। अपनी इच्छाओं पर थोड़ा सा कंट्रोल कीजिएगा। पैसा आएगा, लाभ प्राप्त होगा, लेकिन उसके वेग में बहना नहीं है। शनि की दृष्टि विषयोग बना रही है, कभी-कभी थोड़ी नकारात्मक सोच भी हो सकती है और थोड़ी जलन का स्वभाव भी आ सकता है। किसी को देखकर बहुत जलन हो सकती है और कभी-कभी उसके कारण हम अपना ही नुकसान कराते हैं। कंपैरिजन्स अलग चीज़ है, हमेशा कंपेयर कर सकते हैं, हमेशा नहीं, टाइम टू टाइम, हमेशा नहीं करना चाहिए कंपेयर, पर टाइम टू टाइम हाँ एक, एक इवेल्युएट करना चाहिए कि हाँ हम कितना आगे बढ़े, कोई व्यक्ति जो हमारे साथ स्टार्ट किया था वो कहाँ पर है। टाइम टू टाइम ये कंपैरिजन थोड़ा सा कर सकते हैं री एवोल्यूशन के लिए, री इवेल्युएशन के लिए, लेकिन यहाँ पर जलन भावना थोड़ी सी आपको दुख देगी। सूर्य की दृष्टि पूर्णिमा योग बना रही है, अचानक से धन प्राप्ति के योग पुनः बन जाते हैं। सूर्य अष्टमेश भी है, यह भी बताता है अचानक से धन प्राप्ति। गुरु की दृष्टि गजकेसरी योग, गुरु की दृष्टि अपने आप में अच्छी है और वो क्योंकि केंद्र में है चंद्रमा से तो गजकेसरी योग भी बन रहा है, ये भी धन प्राप्ति के लिए अच्छा है। आ, विदेश से संबंधित कुछ कार्य करते हैं क्योंकि बृहस्पति बारहवें घर के स्वामी है, अच्छा है। और शुक्र तो खुद पंचमेश है और आपके योग कारक, यानी कि कोई बहुत इंपॉर्टेंट स्पेशली पैसों से जुड़ा कार्य आपका यहाँ पर पूर्ण हो सकता है। बस अपनी इच्छाओं पर थोड़ा सा कंट्रोल कीजिएगा।
नवांश कुंडली बता रही है कि क्रिएटिविटी बहुत रहेगी। दशमांश कुंडली करियर में बहुत आगे बढ़ सकते हैं अचानक से, धन भी प्राप्त होगा, अच्छा भी कुछ होगा, स्पेशली फाइनेंस सेक्टर्स में जो है या फिर सर्विस बेस्ड इंडस्ट्री में है। बिजनेस की जहाँ तक बात करें ठीक है सब कुछ, लेकिन गैर ज़रूरी चीज़ों से थोड़ा सा अपना ध्यान हटाइएगा क्योंकि ऐसा लग रहा है टाइम बहुत वेस्ट कर देंगे। लव लाइफ बहुत अच्छी दिख रही है, वैवाहिक जीवन ठीक है, बस स्ट्रेस थोड़ा सा यहाँ पर हो सकता है। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, बस एक ही चीज़ कहूँगा कि आपको अपना टाइम मैनेजमेंट बहुत करना है। टाइम पर जितना ध्यान दे सकते हैं उतना, या फिर जितना उसको अरेंज कर सकते हैं उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। सेहत, पेट के रोग, गले के रोग, नसों के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका भाग्य स्थान बली है, ये बता रहा है कि भाग्य का साथ आपको यहाँ पर अवश्य प्राप्त होगा। 25 तारीख सुबह के 11 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके 12वें भाव में, धनु राशि में, और सप्ताह के अंत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का 12वें घर में आना अच्छा ही अच्छा नहीं माना जाता। यहाँ पर चंद्रमा जब 12वें घर में आएंगे तो केंद्रुम योग पुनः बना रहेगा, शकट योग भी पुनः बन जाएगा क्योंकि आठवें से चले आठवें में चले गए बृहस्पति से चंद्रमा, तो थोड़ा सा मिश्रित सा ही ये समय रहेगा। लग्न के स्वामी यानी कि शनिदेव उनसे 11वें में है, यानी कि कुछ लाभ प्राप्त बाहर से हो सकते हैं, विदेश से हो सकते हैं, लेकिन मानसिक स्तर से थोड़ा सा ये समय कष्टकारी ज़्यादा दिख रहा है आपका। ध्यान दीजिएगा अपना, किसी पर भरोसा मत कीजिएगा। खर्चे आपके बढ़ सकते हैं, कोई बीमारी चल रही है ऑलरेडी उसके कारण दिक्कत परेशानी बढ़ेगी। अपनी दवाई बहुत टाइम से लीजिएगा, बिना प्रिस्क्रिप्शन, बिना डॉक्टर्स के रजामंदी या उनके राय के कोई भी दवाई मत लीजिएगा। इन सब चीज़ों का बुरा प्रभाव यहाँ पर पड़ सकता है। थोड़ा सा पुरानी चीज़ें याद ज़्यादा आएंगी और थोड़ी सी ग्लानि की भावना से भी अपने आप को भर लेंगे, तो मानसिक रूप से थोड़ा सा कष्टकारी समय दिख रहा है। जहाँ तक नवमांश कुंडली की बात है, हर चीज़ को आप कंट्रोल नहीं कर सकते, इस भाव को मन से निकाल दे। जो भी व्यक्ति ये करने का अपने जीवन में प्रयास करता है वो अवश्य परेशान होता है। दशमांश कुंडली कार्यक्षेत्र में बहुत मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को हैंडल करना पड़ेगा, समय ठीक है। बिजनेस की जहाँ तक बात है, बहुत अच्छा समय है। जो हफ्ते का मध्य भाग था, जब चंद्रमा यहाँ थे, जब मैंने कहा था संभावनाएं खुलेंगी और नए अवसर प्राप्त हो सकते हैं, उसका एक रिजल्ट देखने को यहाँ पर मिल सकता है। लव लाइफ की जहाँ तक बात है, अगर बातें बातों में कुछ प्रॉब्लम्स आ रही थी, कुछ अपूर्णता रह रही थी रिलेशनशिप में, उनको ठीक किया जा सकता है। वैवाहिक जीवन अच्छा समय है, पेशेंस थोड़ी सी दिखानी पड़ेगी। फैमिली प्लानिंग जो लोग करना चाहते हैं उनके लिए समय ठीक है। स्टूडेंट से यही कहूँगा कि थोड़ा सा अपने मानसिक सेहत पर काम कीजिए, अपने इमोशनल सेहत पर काम कीजिए। स्टूडेंट्स सॉरी सेहत के अनुसार रक्त विकार, ब्लड डिसऑर्डर, सॉरी हाँ ब्लड डिसऑर्डर और स्लीप डिसऑर्डर्स तंग कर सकते हैं। इन्फेक्शन से थोड़ा बच के रहेगा, बाहर का खाना अवॉइड कीजिएगा। सर्वाष्टक में आपका बारहवां घर ही बली है, विदेश से लाभ होगा लेकिन खर्चे बहुत होंगे। उपाय के स्वरूप में हनुमान चालीसा, शनि चालीसा एक एक बार पाठ कीजिएगा। आशा करता हूँ आने वाला सप्ताह आपका शुभ होगा और ये वीडियो आपको पसंद आएगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।